क्या आप अपना खुद का YouTube channel शुरू करने के लिए सोच रहे हैं? क्या आप अपना खुद का YouTube channel बनाना चाहते हैं या फिर इंस्टाग्राम या फिर कोई दूसरे प्लेटफॉर्म के लिए वीडियो बनाने के लिए सोच रहे हैं? हाँ, अगर ऐसा सोच रहे हैं तो आपको वीडियो को कैसे रिकॉर्ड करना है और फिर उस रिकॉर्डिंग वीडियो को कैसे एडिट करना है, ये आपको जानना बहुत ज़रूरी है। अगर आपके पास अच्छा हार्डवेयर स्पेसिफिकेशन और अच्छा कैमरा वाला स्मार्टफोन है तो आपको वीडियो बनाने के लिए कोई दूसरा इक्विपमेंट की ज़रूरी नहीं होगी या दूसरा कोई सॉफ्टवेयर की ज़रूरी नहीं होगी। आपको ऐसे बनाने के लिए आपके mobile के प्ले स्टोर में या कहें ऐप स्टोर में बहुत सारा एप्लीकेशन मिल सकता है जो आपका बनाया हुआ वीडियो को एडिट करने में आपको मदद करेगी। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसे ही जानकारी मूलक वीडियो लेके आते रहेंगे जो आपके काम आएंगे। अगर आप YouTube channel बनाने के लिए सोच रहे हैं या फिर आप सोच रहे हैं कि हम किसी भी वीडियो को खींचते हैं तो उसको एडिट कैसे करें, उसमें आपको जो नहीं चाहिए वो भी आप खींच लिए होते हैं और उसको अनवांटेड पार्ट्स को कट करके कैसे हटाया जाए, और वो भी आपको दूसरा कोई आपके पास कंप्यूटर गैजेट या कोई लैपटॉप वगैरह वह नहीं है, तो आप mobile से ही सब कुछ करना चाहते हैं, अपना बनाया हुआ वीडियो को एडिट करके अपने ही YouTube channel पर mobile से ही डालना चाहते हैं, तो सब कुछ संभव है। इसके लिए आपको अपने स्मार्टफोन में ढेर सारा आपको ऐसा एप्लीकेशन मिल जाएगा जो आपको एडिट करने में बहुत मदद देगी। आपका अपना स्मार्टफोन में video edit करने के लिए 10 ऐसे फेमस एप्लीकेशन है जिसके बारे में मैं यहाँ पर चर्चा करने जा रहा हूँ, बताने जा रहा हूँ। तो सबसे पहला नाम आता है KineMaster mobile video editor. सबसे लोकप्रिय और फेमस में से एक videoediting app KineMaster Android, Chrome operating system, iPhone और आईपैड में मिल जाएगा। अगर आप उत्कृष्ट और अच्छे से अच्छे बारीकी से वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपके लिए ये ऐप बहुत अच्छा साबित होगी। इस ऐप का फर्स्ट वर्जन आपको फ्री में मिलेगा, मगर आप इस ऐप का सभी फीचर को यूज करना चाहते हैं और काइनमास्टर को वाटरमार्क बिना वीडियो बनाना चाहते हैं तो आपको इसके लिए इस ऐप में कुछ पैसे देने होंगे, या कहें आपको कुछ पैसे देकर इस ऐप को खरीदना होगा, जिसके बाद आपने बनाया हुआ वीडियो पर कोई भी वाटरमार्क नहीं आएगा, वरना आप जो फ्री में डाउनलोड करेंगे उस पर वाटरमार्क आ सकता है, कंपनी अपना नाम डाल के वहां पर रख सकता है। ये ऐप अभी ज़्यादा से ज़्यादा mobile पर आपको मिल जाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों ने इस ऐप को डाउनलोड किया हुआ है। दूसरे नंबर पर आता है power director video editor video maker. ये भी बहुत फेमस एडिटिंग ऐप है और ये ऐप 4K video को भी एडिट करने में बहुत अच्छा साबित होगा। इसमें आपको ढेर सारा video editing का फीचर भी मिल सकता है और इसमें आप 4K तक का video edit कर सकते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा अच्छी क्वालिटी में वीडियो आप एडिटिंग कर पाएंगे। उसके बाद तीसरे नंबर में आता है InShot video editor and maker. ये ऐप सोशल मीडिया में पोस्ट करने के लिए, छोटा-छोटा वीडियो बनाने के लिए ये ऐप बहुत अच्छा साबित होगा। ये ऐप यूज करना भी बहुत ज़्यादा इजी है, इसको आप बहुत आसानी से यूज कर पाएंगे। चौथे नंबर पर आता है GoPro quick video editor and maker. अगर आप videoediting में नया है, बिल्कुल एडिटिंग में नया है, आपको videoediting करना नहीं आता, तो आप छोटा-छोटा वीडियो बनाने के लिए फ्री में अगर कोई ऐप ढूंढ रहे हैं तो ये ऐप आपके लिए बहुत अच्छा साबित होगा। इस ऐप में ढेर सारा आपको फीचर नहीं मिलेगा, मगर videoediting के लिए जो आपको बेसिक चीज चाहिए वो आपको आइडिया इससे मिल जाएगा और आप बहुत जल्द ही वीडियो बना सकते हैं। पांचवा नंबर पर आता है क्लिप्स। आईफोन यूजर के लिए ये फ्री में videoediting ऐप मिल जाएगा। इसमें न्यू यूजर बहुत आसानी से videoediting सीख सकते हैं और अच्छा से अच्छा छोटा-छोटा वीडियो भी बना सकते हैं। छठे नंबर पर आता है एक्शन डायरेक्टर वीडियो एडिटर। ये ऐप भी यूज करना बहुत आसान है और बहुत अच्छा videoediting ऐप है। ये ऐप खास करके एंड्रॉयड फोन यूजर के लिए बहुत फेमस हुआ है और बहुत ज्यादा पसंद करते हैं। सातवां नंबर पर आता है Vimeo create video editor and smart video maker. इस ऐप में आप वीडियो को ट्रिम करने से लेकर इफेक्ट और टेक्स्ट डालकर एडिट करने के लिए बहुत आसान ऐप है। इस ऐप में आप वीडियो ट्रिम भी कर सकते हैं, इफेक्ट भी डाल सकते हैं और साथ में कुछ टेक्स्ट भी लिखना हो तो टेक्स्ट भी डालकर एडिट कर सकते हैं। ये बहुत आसान ऐप है। उसके बाद आठवां नंबर पर आता है फिल्मोरा गो। स्मार्टफोन में बहुत छोटे समय में video edit करने के लिए ये ऐप बहुत आसान और फेमस ऐप है। इसमें आप बहुत अच्छी तरह से वीडियो को एडिट कर पाएंगे। और नौवां नंबर में आता है Filmr video editor and video maker. ये ऐप न्यू यूजर के लिए videoediting करने के लिए फिल्मर ऐप बहुत अच्छा ऐप है। खासकर सोशल मीडिया के लिए आपको अच्छी क्वालिटी का वीडियो बनाना हो तो ये ऐप आप यूज कर सकते हैं। और अंत में जो दसवां नंबर में आता है उसका नाम है Adobe Premiere Rush. Adobe company का इस नया ऐप से आप वीडियो बना सकते हैं और एडिट भी कर सकते हैं। इस ऐप से आप एक ही वीडियो को एंड्रॉइड, आईओएस, विंडोज और मैक डिवाइस में भी एक साथ एडिट कर सकते हैं। तो आपको आज का वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। अगर अच्छा नहीं लगा हो तो भी आप कुछ कमेंट कर देना, ताकि इसमें आपको क्या अच्छा नहीं लगा और क्या अच्छा लगा।